नमस्कार मैं हूँ माध्य और आप देख रहें स्वामी न्यूस आज लगबग 90% जुलसी वी अवस्था में अजमेर के जवाला नेरो अस्पताल में बढ़ती करवाया गया। दोनों शिक्षिकाओं को अजमेर लेकर पहुंचे ग्रामिट खुलासा नहीं कर पा रहे हैं कि दोनों शिक्षिकाओं किन परिस्थितियों में जुलसी। उनका कहना है कि स्कूल में शिक्षिकाओं के जलने की खबर मिलने के बाद वे इन्हें अजमेर लाएं हैं। मामले की सूचना मिलते ही अस्पताल पहुंचे पुलिस का कहना है कि फिलहाल दोनों शिक्षिकाओं बयान देने की सितिय में नहीं है। पुलिस पूरे मामले को संदिक दिमान कर जांच में चुट गई है। पुलिस को शिक्षिकाओं के परिचन और स्कूल प्रभंदन के अच्वेर पहुंचने का इंतजार है। उनके पहुंचने के बाद ही इस हाथसे के काड़ों का खुलासा हो पाएगा। दोनों शिक्षिकाओं के हालत बेहत नासुब बताई चारी है। फिलाद दोनों का बर्न यूनिट में इलाज चारी है। विशा का शर्मा शनौफ गनेश लाल शर्मा उमर गरीब 18 वरस जाजोता जिनका भी अस्पतार में इलाज चल रहा है। और जीनों ना गटना वगरा दे कि वो अभी कोई साथ नहीं। बच्चें के हालत कैसी है और क्या उनके बयान गुए है। बयान देने की इस्तिती में नहीं बता रहे हैं डाव टूलौ। अलत कैसी है। अलत गंबीर है। यहाज दोपर को हमें थाने पर सूजना मिली थी कि जाजोता गाव में दो लटकियां आग लगने से काफी जुलस गई है। इनको रूपनगड होस्पिटल में लेके आए। वहां से सिदे इनको जेह लेना जमेय रेफर कर दिया। अभी होस्पिटल में आके दोक्टर साब से मिले। इननों नहीं बताया कि यह दोनों अभी बयान देने की इस्तिति में नहीं है। काफी जली हुई है। तो दोनों अभी बयान देने की इस्तिति में नहीं है। झाल झाल